आज स्लाम वैकोटब वेल्कम एल्फा जेनॉमिक्स आज हम माइक्र वायल जी की प्रैक्रक्रिकल सेरीज़ में आपको बताएंगे नीट्रीन एगर की पॉरिंग इन कल्चर प्लेट्स तो आएए चले देखते हैं कि ग्लास की पैटरि प्लेट्स में हम Neutral Agar की pouring किस तरह से करेंगे सबसे पहले आपको pouring के लिए laminar flow hood चाहिए होगा जिसकी demonstration और working हम अपनी पहली वीडियो में बता चुकी हैं और उसमें काम करने से पहले यहां पे आप देखेंगे कि अपनी आपको name की entry करनी होगी और date और time और उसका status इस पे काम करने से पहले एक log book होगी उसमें आपको अपना नाम लिखना होगा काम करने से पहले तो यह रहा हमारा laminar flow hood जिसमें हम पहले भी आपको बता चुके हैं फ्लोरेशन लाइट होगी और हीपा फिल्टर होगी जिसके वज़ा से हम चाहेंगे कि हम अपने पोरिंग इस laminar flow hood safety cabinet के लिख करें ताके maximum sterilization होगे और plates में contamination ना आए तो इसके लिए सबसे पहले हम इसको UV कर चुके हैं अब हाँ हम इसकी light on कर देंगे और इसके हीपा फिल्टर भी on कर देंगे यह हमारे पास एक spirit bottle है या हम ethanol भी ले सकते हैं इसकी sterilization के लिए surface के लिए तो उसके लिए हम पहले इसको spray भी कर सकते हैं और इसको किसी एक neat clean tissue paper से या cotton से आप इसको surface को clean कर सकते हैं और dry कर सकते हैं अब हम इसको 2 मिनट पेट करेंगे ताकि यह अच्छी तरह से dry हो जाएं उसके बाद काम शुरू करने से पहले आप ने हाथ जो है sterilize कर देंगे और अपने हाथों को germ proof करने के लिए आप थोड़ा सा spirit जो है इस पे लगाएंगे और इसको rub करेंगे और इसको भी थोड़ा सा dry होने देंगे यह हमारा nutrient dagger के media है जिसमें आप देख सकते हैं कि autoclave हो चुका है क्योंकि इसमें autoclave tape का white line से black lines में convert हो चुकी है इसी तरह यह हमारी battery plates का stack जो हमने बनाया था news paper में wrapping की थी यह जो है इसमें भी हमने autoclave tape लगाई थी indication के लिए यह white से black में turn हो चुकी है अब यह हमारा इसका trash का disposal की जगह है उसके लिए अब हम plates को लेंगे और इसके इंदर रखते जाएंगे अपने stack को open करेंगे अगर आपके पास disposable battery plates हैं तो उसमें आपको इसनी मेनत की जूरत नहीं है उसमें आप अल्रडी disposable plates का stack खोलेंगे और उनको open करेंगे अब हम plates की alignment इस तरह से करेंगे कि इनको खोल के रख देंगे और straight straight अग देंगे अब इसकी plates की हम plates को पूरा open नहीं करेंगे हम कोशिश करेंगे कि इसमें लेट थोड़ी सी और इतनी open हो कि मीडिया जा सके और उस plate को एक दफ़ा कोलेंगे और उसको सारी plates की plate पौरा नहीं कोलेंगे बारी बारी कोलेंगे एक plate में तकरीबन 20 ml के किलीब volume आएगा और हमने ये 100 volume मीडिया प्रिपेर किया था कि आप देख सकते हैं कि ये अभी liquid form में है autoclave होने के बाद क्योंकि ये गरम है अगर तो ये ठंडा हो जाएगा तो ये जम जाएगा उसके लिए आप ये भी कर सकते हैं कि autoclave होने के बाद इसको आप oven में रख दें पाकि ये ना जमें जब तक आप plates का set त्यार नहीं करते है इसके बाद हम इसको जो है इसके अंदर पोरिंग करेंगे याद रहे कि एक प्रेट्री प्रेट के अंदर 20 ml से जादा मीडिया ना डाला जाए उसके ओवर फ्लो मात किया जाए इसको half fill करते हैं तकरीवन 20 ml के करीब अब इन प्रेट्स को आप देख सकते हैं कि यह अभी तब लिक्विड है यह solidify नहीं हुई है आप देख सकते हैं इसमें पानी है इसलेकि इनको हम वोड़ी देर के लिए वेट करेंगे तक यह solidify हो जाए उसके बाद हम इनकी प्रेट्स को close करें अब इसमें आप करते जाएंगे और यह भी चेक करेंगे कि यह properly solidify हो चुकी हो इस बात के लिए बहुत ध्यान रखा जाए कि जब आप प्लेट्स को pouring कर चुके होंगे और वो solidify हो चुकी होंगी तो उनको एक stack बनाने के बाद stack को आपने सीधा नहीं रखना इसको upside down और inverted करके रखना है उसकी वज़ा यह है कि जब प्लेट्स जब इसमें हम मीडिया डाल देते हैं तो प्लेट्स की जो top की surface होती है इसके उपर moisture आ जाता है और अगर इसके उपर moisture आ जाए और हम प्लेट को सीधा रखेंगे तो वो सार cycle organism की culture करनी हो तो हमें यह चीज़ ensure करनी होती है कि उसकी top surface पर moisture ना हो इसलिए जब तक हम उसके उपर cultivation नहीं कर लेते हम इन प्लेट्स को upside down रखेंगे प्लेट्स का stack बनाने के बाद इस बाद का भी ध्यान रहें कि इन प्लेट्स के stack पर आपने उसी दिन culture नहीं करी है at least हमें इसके लिए 24 आर के incubation देनी है incubator पर या 37 degrees पर या 30 degrees पर incubator पर ताके जो है हम यह देख सके कि इसके अंदर sterilization मकमर है या नहीं क्योंकि अगर plates sterilize pouring conditions में pouring कोई होगी plates में तो उन पर कोई colonies grow नहीं करेंगी within 24 hours और वो 24 hours के बाद भी आपको इतनी ही clean नजर आएंगी जहते अभी नजर आ रही है लेकिन अगर इसमें sterilization अचीव नहीं होई होगी और pouring सही तरीके से नहीं होई होगी तो incubation के बाद आप लोगों को यह नजर हो जाएगा कि उसके अंदर बेक्टीरिया या बहार की contamination की growth हो चुकी है और वो plate काबले इस्तमाल नहीं रही है इसलिए इस चीज़ को ensure करने के लिए कि हमारी sterilization अचीव हुई है और pouring सही तरीके से हुई है और media सही तरीके से बना है या नहीं बना उसके लिए हमें काम शुरू करने से पहले 24 गंटे के लिए इसको incubate करना होगा और हमें wait करना होगा और इसको upside down रखना होगा ये थी हमारी video media की pouring की in glass factory plates अब next videos में हम आपको दिखाएंगे कि किस तरह से culture की stricking की जाती है और cultures को grow किया जाता है especially the bacterial cultures and the yeast cultures so please stay tuned to our channel and subscribe to our channel thank you so much for watching